फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश पोइट John Milton की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है On Time. ये एक 22 लाइन पोएम है और ये पूरी पोएम एक सिंगल स्टैंजा है, यानी ये डिफरेंट स्टैंजाज में बांटी नहीं गई है। साथ ही इस पोएम की जो राइम स्कीम है वो है A B A B C D D C E E F F G G H H I I J K K J. Friends, बात करें अगर इस पोएम की तो आप टाइटल से ही समझ सकते हैं। पोएम का टाइटल है On Time. तो पोएम जो लिखी गई है वो टाइम को एड्रेस करते हुए लिखी गई है। टाइम को यहाँ पर एक एंटिटी की तरह देखा गया है। Time से यहाँ पर पोएट डायरेक्टली बात करते हैं और उसे कह रहे हैं कि टाइम को कुछ कुछ चीज़ें करनी चाहिए। अगर ऐसी चीज़ें हो गई, ये काम हो गया और उनका प्लान सक्सेसफुल हो गया तो अर्थ जो है वो हेवन से कम नहीं रहेगा। और साथ ही जो ह्यूमन काइंड है उन्हें बहुत सारी अच्छाइयाँ मिलेंगी और वो गॉड के और भी ज़्यादा करीब आ जाएंगे। फ्रेंड्स, John Milton एक इंग्लिश पोएट और इंटेलेक्चुअल थे और वो बहुत सी लैंग्वेजेस में लिखा करते थे, जैसे इंग्लिश, लैटिन, ग्रीक, इटालियन, इन सभी में वो लिखा करते थे। उनका जन्म हुआ था 9 दिसंबर 1608 में और उनकी डेथ हुई थी 8 नवंबर 1674 में। साथ ही उन्होंने बहुत सारे न्यू वर्ड्स की खोज की है इंग्लिश लैंग्वेज में और उनकी फेमस वर्क्स में Paradise Lost, Areopagitica, Lycidas, Paradise Regained, Samson Agonistes, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। पोएट कहते हैं, Fly envious time till thou run out thy race. अब यहाँ पर बहुत सारे ओल्ड इंग्लिश वर्ड्स का यूज़ हुआ है, जैसे दाव का मतलब होता है यू और दाई का मतलब होता है रेस। तो पोएट यहाँ टाइम से कह रहे हैं कि जो टाइम है वो एनवियस है, यानी उसे बहुत ज़्यादा ईर्ष्या होती है, जलन होती है, और वो टाइम को कह रहे हैं कि फ्लाई करो, यानी उड़ती हुई आगे बढ़ जाओ। और कब तक उड़ो? जब तक कि तुम अपने इस रेस को ख़त्म नहीं कर लेती, यानी जब तक तुम अपने टाइम के एंड प्लेस पर नहीं पहुंच जाती तब तक आगे बढ़ते चलो। टाइम से कह रहे हैं कि तुम आगे बढ़ते चलो। Call on the lazy leaden stepping hours. Friends, leaden जो है वो लीड नाम के वर्ड से बना है। लीड एक तरह का मेटल होता है, बहुत भारी होता है। तो यहाँ पर जो आवर्स हैं, यानी जो घंटे हैं, उन्हें डिस्क्राइब किया गया है कि वो कैसे हैं, लेज़ी हैं, सुस्त हैं और भारी आवर्स हैं। तो उन्हें क्या करना है, उन्हें कॉल करना है, उन आवर्स को, उन घंटों को बुलाओ, यानी उन्हें फोर्स करो कि वो तुम्हारे साथ फ्लाई करते हुए इस रेस को ख़त्म करें।
Whose speed is but the heavy plummet's pace. और ये जो तुम्हारे आवर्स की स्पीड है, तुम्हारे बीतने की जो स्पीड है वो कैसी है, तो बहुत ही स्लो है। जिस स्पीड से क्या होता है, किसी प्लमेट की मूवमेंट होती है, बिल्कुल उसी स्पीड से ये टाइम बीत रहा है, इसलिए अपनी स्पीड को थोड़ा बढ़ाओ। And glut thyself with what thy womb devours, और ग्लट करो यानी बिल्कुल अपना पेट भर लो। और यहाँ पर वूम्ब फ्रेंड्स, वूम्ब का यूँ तो मतलब कोख होता है, लेकिन यहाँ स्टमक का यूज़ हुआ है। तो पोएट कहते हैं कि जो तुम्हारा पेट है उसे पूरी तरह से भर लो, जो कुछ भी तुम्हें मिलता है तुम उसे जल्दी से डिवोर कर लो, खा लो। अब यहाँ पर टाइम जो है वो कोई ह्यूमन नहीं है कि वो फूड खाएगी, तो टाइम को क्या खाने के लिए कहा जा रहा है ये अब इन नेक्स्ट लाइंस में पता चलेगा। पोएट कहते हैं which is no more than what is false and vain, कि जो भी चीज़ें तुम खाओगी वो क्या हैं, तो फॉल्स हैं और वेन हैं, झूठी हैं और प्राइड से, अहंकार से भरी हुई हैं, यानी वो चीज़ें जो हमारे लिए सही नहीं हैं। And merely mortal dross. Friends, dross का मतलब होता है घटिया, डिस्गस्टिंग चीज़। तो वो ड-, जो चीज़ें तुम खा रही हो वो क्या है, वो मॉर्टल है, यानी वो मर जाएंगी और बहुत ही डिस्गस्टिंग है। तो ये सारी चीज़ें तुम अपने पेट में जल्दी जल्दी से ठूंस कर खा लो। So little is our loss, so little is thy gain. अब ये जो हमारा लॉस है, जो कुछ हमने खोया, जो कुछ तुमने खा लिया और हमने खो दिया, वो हमारे लिए बहुत ही कम लॉस है और तुम्हारे लिए बहुत ही कम फ़ायदा है। क्यों? क्योंकि जो तुमने खाया वो क्या थी, फॉल्स चीज़ें थी, वेन था, प्राइड था, और ह्यूमंस को इसकी ज़रूरत नहीं है। तुमने इन चीज़ों को खा कर, इन चीज़ों को हमसे दूर करके क्या किया है, एक तरह से हमें और फ्री कर दिया है। तो हमने कुछ खोया नहीं है, हमारा ज़्यादा लॉस नहीं हुआ, लेकिन तुम्हें भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ इन चीज़ों को खाकर। For when as each thing bad thou hast entombed, क्योंकि जब हर वो चीज़ जो बैड है, बुरी है, वो तुमने क्या की है, अपने अंदर समा ली है, एंटूम्ड कर ली है, यानी उन्हें खा लिया है, अपने अंदर ले लिया है। And last of all thy greedy self consumed, और इन सभी चीज़ों को खाने के बाद लास्ट में तुमने क्या किया, अपने खुद के ग्रीडी सेल्फ को, यानी टाइम जो है वो ग्रीडी है, उसे भी तुमने क्या किया, कंज्यूम कर लिया, तुमने खुद को भी खा लिया। यानी सिंपली शब्दों में कहा जाए तो पोएट कहते हैं कि पहले तो तुमने इस वर्ल्ड की सारी नेगेटिविटी ले ली, जो कि क्या थे? तो फॉल्स, वेन, प्राइड, ये सारी चीज़ें जब तुमने खा ली तो एंड में क्या करो, तुम खुद को भी खा लो, क्योंकि टाइम भी ग्रीडी है, समय के साथ हमारा लालच बढ़ता है, तो तुम खुद को भी खा लो। और अब जब ये सारी नेगेटिविटी ख़त्म हो जाएंगी तब क्या होगा? Then long eternity shall greet our bliss with an individual kiss. तो क्या होगा, हमें लॉन्ग इटर्निटी मिलेगी। इटर्निटी यानी अमरता, कभी नहीं ख़त्म होने की, कभी नहीं मरने की। हमें ऐसी एक इटर्निटी मिलेगी और ये क्या करेगी, हमें खुशियाँ देगी। हर एक इंडिविजुअल को वो खुशी मिलेगी। हर वो आदमी जिसने अपने जीवन से प्राइड हटा दिया है, झूठ हटा दिया है, कोई उसके मन में लालच नहीं है, क्या होगा, उन सभी को इटर्निटी मिलेगी जब ये सारी परेशानियां जो है समय अपने साथ लेकर के चला जाएगा। And joy shall overtake us as a flood. और जो जॉय है, जो खुशियां हैं, वो क्या होंगी, वो हमारे जीवन में इस तरह से फैल जाएंगी मानो कि कोई फ्लड हो, कोई बाढ़ हो। जिस तरह बाढ़ का पानी बहुत तेज़ी से फैलता है, खुशियां भी हमारे जीवन में उतनी ही तेज़ी से फैलेंगी। When everything that is sincerely good and perfectly divine. और ये कब होगा, जब हर चीज़ जो हमारी जीवन में होगी वो कैसी होगी, तो बिल्कुल अच्छी, सिंसियरली गुड यानी बहुत ही ज़्यादा अच्छी, और परफेक्टली डिवाइन यानी बिल्कुल ईश्वर से जुड़ी हुई, बिल्कुल सच्ची, बिल्कुल दैविक। ऐसी चीज़ें जब हमारी ज़िंदगी में होंगी तो क्या होगा, हमारी ज़िंदगी में खुशियाँ आएंगी ही। और साथ ही क्या होगा, with truth and peace and love shall ever shine. और साथ ही हमारी ज़िंदगी चमकेगी किन चीज़ों से, तो ट्रुथ से यानी सच्चाई से, पीस से यानी शांति से, और लव से यानी प्यार से। जब ज़िंदगी की सारी बुराइयां समय अपने साथ लेकर के चला जाएगा और फिर खुद समय ही नष्ट हो जाएगा, हमारे लाइफ में समय की जो लिमिट होती है, टाइम लिमिट जो चलती है, वो नहीं रहेगी, तो क्या होगा, ज़िंदगी में सिर्फ सच्चाई होगी, खुशियाँ रहेंगी और प्यार रहेगा। और इस तरह से हमारी ज़िंदगी जो है वो इटर्नल हो जाएगी। हम कभी किसी तरह के फियर में, किसी तरह के डर में नहीं जिएंगे। About the supreme throne of him it was whose happy making sight alone. और ऐसा करने से क्या होगा कि हम उस सुप्रीम थ्रोन, जो कि किसका है, गॉड का, भगवान का जो सुप्रीम थ्रोन है, उसके हम और करीब पहुंच जाएंगे। जब आप भगवान के ज़्यादा क्लोज रहेंगे तो क्या होगा, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ भर जाएंगी, क्योंकि गॉड आपको ब्लेस करेंगे। तो सिर्फ भगवान के उस थ्रोन के करीब पहुंचने से ही जो हमें साइट दिखाई देगी, जो दृश्य दिखाई देगा, वो खुशियों से भरा होगा। हमारी ज़िंदगी की सारी नेगेटिविटी चली गई, टाइम का लिमिट चला गया, और अब ज़िंदगी में सिर्फ ट्रुथ है, पीस है, लव है, और तो और अब गॉड भी हमारे पास आ चुके हैं। तो अब ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी।
अब आगे लास्ट में पोइट कहते हैं When once our heavenly guided soul shall climb, then all this earthy grossness quit. और जब हमारा ये जो सोल है, हमारी जो आत्मा है, ये कहाँ पहुँच जाएगी? हेवन पहुँच जाएगी। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हेवन क्या है? तो वो हेवन नहीं जो हमें मरने के बाद मिलता है, बल्कि वो हेवन जो हमने अर्थ पर बनाया। हम गॉड के करीब पहुँच गए, सारी बुराइयाँ चली गई, तो अब ये अर्थ क्या है? ये हेवन के जैसा हो चुका है। तो हमारी ये आत्मा जो है ये इस हेवनली वर्ल्ड में मिक्स हो जाएगी और ये जो अर्थी ग्रॉसनेस है, ये जो धरती की जितनी भी बुराइयाँ थी, ये जो नफ़रत, फियर, पेन, डर, ये सारी चीज़ें जो हैं क्या होंगी, वो क्विट कर जाएंगी, हमसे दूर हो जाएंगी। Attired with stars we shall forever sit. और सितारों से सजे हुए हमारे इस दुनिया में हम हमेशा क्या करेंगे, बैठे रहेंगे। कैसे? Triumphing over death and chance and thee O time. तो हर एक चीज़ पर हम क्या करेंगे, ट्रायम्फ करेंगे, हर एक चीज़ से हम जीत चुके होंगे, जिसमें क्या कुछ है तो डेथ, मृत्यु, चांस, हमारी किस्मत और टाइम। ये जो टाइम शुरू में जिसकी बात हो रही थी हम उससे भी जीत चुके होंगे, क्योंकि पहले ही पोएट ने कहा कि अपने ग्रीडी सेल्फ को भी टाइम कंज्यूम कर लेगा। जब समय की कोई लिमिट नहीं होगी तो क्या होगा, मौत हमें कभी आएगी नहीं। किस्मत के बारे में हमें कुछ सोचना नहीं होगा, क्योंकि हमारे पास तो समय की कोई पाबंदी नहीं है, हम आराम से कुछ भी कर सकते हैं। और साथ ही समय तो खुद नष्ट हो ही चुका है। ये धरती अब एक अच्छी रहने की जगह बन चुकी है, हेवन के जैसे बन चुकी है और गॉड भी हमारे करीब आ चुके हैं। लेकिन ये सब कुछ कब होगा, अगर टाइम जो है वो इस धरती की सारी प्रॉब्लम्स को अपने साथ ले जाए। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। सिंपल सी पोएम है। बेसिकली इसमें पोएट ने एक प्लान को डिस्कस किया है कि कैसे समय जो है अपनी स्पीड को बढ़ाएगा, धरती की सारी प्रॉब्लम्स को, सारी नेगेटिविटी को अपने साथ ले जाएगा और फिर खुद को भी नष्ट कर देगा। जब ऐसा होगा तो धरती पर कोई बुराइयां नहीं रहेंगी, सिर्फ अच्छाइयाँ और खुशियाँ रहेंगी और हम गॉड के, भगवान के और करीब पहुँच जाएंगे। और ऐसा करने में हम डेथ और टाइम दोनों पर ही जीत हासिल कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी John Milton की पोयम On Time. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।